नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज भारत को लेकर एक नहीं बल्कि दो दो बड़ी अपडेट्स निकलकर सामने आ रही है, जिसमें से एक अपडेट है russia और भारत के Sukhoi 30 MKI fighter jet को लेकर। भारत ने russia के ऊपर से तेईस सालों की अपनी एक बड़ी निर्भरता बिल्कुल खत्म कर ली है और भारत को अब russia की कोई ज़रूरत नहीं है। और दूसरी अपडेट है भारत के Kaveri engine को लेकर। भारत Kaveri जेट इंजन बनाने से बस एक कदम दूर है और ये मान लीजिए कि आज ये दोनों ही अपडेट्स सुपर क्रिटिकल अपडेट्स है जो कि आपको ज़रूर जाननी चाहिए। इसलिए वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए ऐसी ही और वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, पहली अपडेट की बात करें तो ये आ रही है Sukhoi 30 MKI को लेकर। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि साल 2010 में भारत और russia के बीच Sukhoi 30 MKI की भारत में प्रोडक्शन को लेकर एक डील साइन हुई थी और इस डील के तहत russia ने हमें सुखोई 30 के प्रोडक्शन लाइसेंस तो दे दिए थे, लेकिन उसने इस डील में ये कंडीशन रखी थी कि भारत जितने भी Sukhoi 30 MKI fighter jet बनाएगा उसके लिए russia ही भारत को अपने फाइटर जेट की किट सप्लाई करेगा। यानी कि russia के सुखोई फाइटर जेट भारत में बनेंगे तो सही, लेकिन उनके पार्ट्स हमें russia से ही लेने पड़ेंगे। लेकिन पिछले कुछ सालों में जिस तरह से russia और चाइना के बीच करीबियां बढ़ी है और russia यूक्रेन युद्ध की वजह से russia की तरफ से जिस तरह से स्पेयर पार्ट्स की सप्लाई इंटरप्ट हुई है, उसे देखकर भारत को russia पर कहीं ना कहीं एक डाउट हो गया है। और वो ये है कि अगर कल को भारत किसी लंबे युद्ध में चाइना के साथ उलझ जाता है तो शायद चाइना अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके भारत को मिलने वाली सुखोई की किट और स्पेयर पार्ट्स की सप्लाई को रुकवा सकता है। और इसी सबको ध्यान में रखते हुए भारत ने Sukhoi 30 MKI में लगने वाले पार्ट्स का इंडिजिनेशन करना शुरू कर दिया था। यानी कि Sukhoi 30 MKI में लगने वाले रशियन पार्ट्स को भारत में बने पार्ट्स के साथ रिप्लेस करना शुरू कर दिया था, ताकि कल को हमें Sukhoi 30 MKI के लिए russia पर एक परसेंट भी निर्भर न रहना पड़े। और इसी बीच भारत को इस इंडिजिनेशन प्रोग्राम में एक बड़ी सफलता हाथ लग गई है। दरअसल भारत की DRDO ने Sukhoi 30 MKI में लगने वाले रशियन इलेक्ट्रॉनिक्स वॉरफेयर सिस्टम को भारत में बने electronic warfare system से सक्सेसफुली रिप्लेस कर दिया है। अभी तक Sukhoi 30 MKI में russia के SAP 518 EW pods का यूज किया जाता था, जो कि सामने वाले फाइटर जेट के रडार को जाम करने का काम करते हैं। लेकिन अब DRDO ने जो अपने electronic warfare pods Sukhoi 30 MKI में लगाए हैं, उनकी वजह से अब हमारे फाइटर जेट्स की मॉडर्न एरा में कंपेटिबिलिटीज और इनकम्पेबिलिटी दोनों बढ़ जाएंगी। साथ ही इसमें अब रशियन सॉफ्टवेयर के बजाय इंडियन सॉफ्टवेयर का यूज किया जा रहा है। अभी तक Sukhoi 30 MKI जो कि नेक्स्ट जनरेशन के AESA radar को खराब और जाम करने में दिक्कत महसूस कर रहा था, अब वो दिक्कत भी दूर हो जाएगी, क्योंकि DRDO ने अब इसमें एडवांस सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर को भी इंस्टॉल कर दिया है। और साथ ही हमें इससे जो सबसे बड़ा फायदा मिलेगा वो ये है कि फ्यूचर में हम अपने सिस्टम में जितने चाहे उतने अपग्रेडेशन कर पाएंगे, जिसके लिए हमें बार-बार russia से परमिशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए अब बात करते हैं दूसरी अपडेट की। तो ये आ रही है Kaveri engine को लेकर, लेकिन उसे जानने से पहले आपको Kaveri engine के बारे में दो बातें जान लेनी काफी जरूरी है। जब Kaveri की बात की जाती है तो इसमें Kaveri के दो वेरिएंट की बात की जाती है। सबसे पहले Kaveri ड्राई इंजन और दूसरा Kaveri आफ्टर बर्नर इंजन। अब Kaveri ड्राई इंजन जो है ये 48 किलो न्यूटन की पावर जनरेट करने वाला इंजन है, जिसका इस्तेमाल भारत अपने ओरा, यूसीएवी जैसे स्टेल्थ ड्रोन में करेगा। और पिछले साल हमने russia में इसका फ्लाइंग टेस्ट भी परफॉर्म करके देखा है, जो कि काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहा था। और अब ये इंजन अपनी प्रोडक्शन स्टेज में आने वाला है, लेकिन इस इंजन की मदद से हम किसी भी फाइटर जेट को नहीं उड़ा सकते, क्योंकि उसके लिए हमें एक आफ्टर बर्नर जेट इंजन की जरूरत होगी, जो कि कम से कम 80 से लेकर 110 किलो न्यूटन की पावर जनरेट कर सके। tejas के लिए तो कम से कम हमें 80 न्यूटन का जेट इंजन तो चाहिए ही चाहिए, और इसीलिए भारत अपने ड्राई Kaveri engine में एक आफ्टर बर्नर मॉड्यूल का यूज करके उसे इतना पावरफुल बनाने की कोशिश कर रहा है कि उसी से हम tejas के लिए डिजायर्ड पावर जनरेट कर सके। और अब इसी कड़ी में एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, और वो ये है कि GTRE ने Kaveri after burning turbofan engine के एक क्रूशियल टेस्ट के लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट इशू किया है, जिसके तहत अब GTRE दूसरी भारतीय कंपनियों से Kaveri आफ्टर बर्निंग इंजन के लो टरबाइन सेक्शन के लिए ready to fit nickel alloy से बने हुए रोटर ब्लेड्स को अक्वायर करेगी, जिनकी संख्या करीबन 450 में होगी। और इसके साथ ही GTRE की तरफ से हाई क्वालिटी विंग्स को भी खरीदा जाएगा और इन दोनों को ड्राई Kaveri के आफ्टर बर्निंग मॉड्यूल में लगाकर टेस्ट किया जाएगा और ये देखा जाएगा कि भारत के क्लाइमेट के हिसाब से क्या Kaveri engine का आफ्टर बर्नर मॉड्यूल ठीक से काम कर रहा है या फिर नहीं। और ये आफ्टर बर्नर मॉड्यूल कम से कम 80 किलो न्यूटन की पावर जनरेट कर पा रहा है या फिर नहीं। और अगर एक बार ये टेस्ट सफल हो जाता है तो ये समझ लीजिए कि अगले 4 से 5 सालों में भारत का पहला इंडिजीनियस जेट इंजन सभी तरह के सर्टिफिकेशन के बाद तैयार होकर सीरियस प्रोडक्शन में आ जाएगा और फिर भारत को tejas fighter jet के लिए अमेरिका के एफ फोर वन फोर इंजन की जरूरत नहीं पड़ेगी और हम अपने ही Kaveri engine से जितने चाहे उतने tejas बना पाएंगे। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत Sukhoi 30 MKI में जो चेंजेस कर रहा है क्या वो सही है, और भारत का Kaveri engine क्या अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन से बेहतर है या फिर नहीं? इस बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइए। और जाने से पहले asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।